हेलो एवरीवन, जैसा कि हम सब जानते हैं जुलाई 2020 के री रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गए हैं बहुत सारे कोर्सेज़ के लिए और जो भी कुछ कोर्स बाकी है उनका ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल के बाद स्टार्ट हो जाना है। तो इस वीडियो में मैं Study Material से रिलेटेड बात करूँगी। बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होती है कि वो कौन सा Study Material choose करें, डिजिटल या फिर प्रिंटेड। तो इसमें मैं दोनों के बारे में डिस्कस करूँगी। तो सबसे पहले हम लोग digital study material को देखते हैं। तो सबसे पहले हम इसके मेरिट्स के बारे में जानेंगे। मेरिट्स क्या है इसका कि स्टूडेंट्स को वेट नहीं करना पड़ता। IGNOU अपने स्टडी मटेरियल्स के लिए कितना वेट कराता है ये मुझे आप लोगों को बताने की ज़रूरत नहीं है। तो फिर इसमें क्या है कि अगर आपने एनरोल किया प्रोग्राम के लिए तो आप नेक्स्ट डे से ही इसे पढ़ सकते हो। दूसरी चीज़ ये है कि आप कहीं भी ट्रैवल कर रहे हो, कहीं भी जा रहे हो तो आप अपनी इतनी सारी कोर्स की बुक नहीं ले जा सकते हो। और ये तो पीडीएफ फॉर्म में होगा ना, तो इसे आप कभी भी अपने मोबाइल, लैपटॉप, टैब कहीं भी आसानी से पढ़ सकते हो। और जो थर्ड सबसे अच्छी बात है, आप कोई भी कोर्स लेते हो और अगर उसके लिए digital study material को choose करते हो तो उस कोर्स पे आपको 15% डिस्काउंट मिलता है। सो 15% कम नहीं होता, लगभग थाउजेंड तक भी चला जाता है ये अमाउंट। तो अगर आप कंफर्टेबल हो इसमें तो आप ये digital study material को ऑप्ट कर सकते हो। अब जहाँ मेरिट होता है वहाँ कुछ ना कुछ तो डीमेरिट होते ही हैं। तो डीमेरिट्स हम देख लेते हैं। डीमेरिट्स क्या है कि कभी-कभी डिफ़िकल्ट हो जाता है हमें मोबाइल पे रीड करना, हमारी आँखें थकने लगती है, या फिर हर जगह पे इंटरनेट कनेक्टिविटी सेम नहीं होती है ना, कभी अच्छी होती है तो डाउनलोड हो गया, कभी नहीं होती है तो थोड़ा टाइम लग गया। और कभी-कभी तो ऐसा भी होता है कि हम मोबाइल पे डाउनलोड कर लेते हैं मगर अपने लेज़ीनेस की वजह से उसे पढ़ नहीं पाते, और बुक अगर सामने होती है तो हम बुक को देखते रहते हैं और मन में रहता है ना कि हाँ इसे पढ़ना है पढ़ना है, और जैसे हम लोग पीडीएफ के फॉर्मेट में सेव कर लेते हैं तो वो रखा ही रह जाता है कई बार। अब हम printed मटेरियल्स के बारे में बात करते हैं। तो printed मटेरियल्स के कई सारे मेरिट्स हैं, क्योंकि IGNOU के स्टडी मटेरियल्स खुद में ही बहुत अच्छे होते हैं। मैं इसके डीमेरिट्स आपको बता रही हूँ कि हम लोग अगर printed material ऑप्ट करते हैं तो वो आने में ही इतना टाइम लगा देते हैं ना कि कितने स्टूडेंट्स अपने असाइनमेंट सबमिट कर देते हैं बिना बुक आए हुए। ये बहुत सारे स्टूडेंट्स की इशू रहती है कि अभी तक मेरा असाइन Study Material आया नहीं है, मेरा एग्ज़ाम आने वाला है। तो इस वजह से कभी-कभी printed मटेरियल्स को ऑप्शन ऑप्ट करने में सोचना पड़ जाता है। तो हमें इतनी बातें तो क्लियर हो गई कि digital study material ऑप्ट करते हैं या फिर printed study material ऑप्ट करते हैं तो दोनों में क्या मेरिट्स और डीमेरिट्स है। अब क्वेश्चन आता है कि ये दोनों मटेरियल्स हम तक पहुंचते कैसे हैं। अगर हम प्रिंटेड ऑप्ट करते हैं ना तो वो हमारे घर पर बाई पोस्ट आ जाता है जो हमने एड्रेस दिया होता है, और अगर कभी नहीं आता रीजनल सेंटर से भी जाकर कलेक्ट कर सकते हैं। मेन इशू जो आता है वो है डिजिटल के लिए। स्टूडेंट्स को पता ही नहीं चलता उन्हें कहाँ से डाउनलोड करना है, कब डाउनलोड करना है।
तो Digital Material की सबसे अच्छी बात मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई थी ना कि वो आप तुरंत अपना कोर्स जैसे फिलअप करोगे उसके नेक्स्ट डे से आप कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे आपको स्टेप बता पे जाने के बाद हमें IGNOU ई कंटेंट सर्च करना है। तो जब हम प्ले स्टोर पे IGNOU ई कंटेंट सर्च करेंगे तो IGNOU ई कंटेंट की ऐप का ऑप्शन हमारे पास आएगा। मेरे पास यहाँ पे डाउनलोड है पहले से, इसलिए यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आ रहा है। आपके पास अगर नहीं है तो आप उसे डाउनलोड कर लेना और डाउनलोड करने के बाद फिर हम करेंगे। तो मैं यहाँ पर ओपन अगर क्लिक कर रही हूँ, ओपन पे मैंने क्लिक किया तो ये कुछ सेकंड्स के टाइम लगाते हैं लोड होने में। उसके बाद हम देख सकते हैं कि यहाँ पर आगे आइए IGNOU ई कंटेंट का पेज लोड हो रहा है। इस पर हम लोग देखेंगे कि masters degree, bachelor, diploma, certificate और भी कोई भी कोर्स, सबके बुक्स मौजूद हैं यहाँ पर। तो हम बैचलर डिग्री के प्रोग्राम पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर जितने भी बैचलर डिग्री में कोर्स होते हैं सबके Study Materials यहाँ पे अवेलेबल है, फिर चाहे वो आर्ट्स हो, कॉमर्स हो, साइंस हो, कोई भी अदर स्ट्रीम हो। तो अगर हम लोग यहाँ पर केमिस्ट्री का सर्च कर रहे हैं तो कहीं यहाँ पर बीएससी केमिस्ट्री का ऑप्शन आएगा और हमें उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे हम लोग bachelor of science, BSc chemistry English और हिंदी दोनों ऑप्शन अवेलेबल है। अब इसमें से अगर हमें जिस भी कोर्स के पढ़ने हैं, कोई भी चैप्टर के बुक पढ़ने हैं, जैसे कि हमें ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ना है तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का यहाँ पर हम देखेंगे, हाँ, C H E zero five organic chemistry, ये हमारा ओपन हो गया। जितने भी ब्लॉक होते हैं, चार ब्लॉक। अब हम ब्लॉक वन देखते हैं, फंडामेंटल कॉन्सेप्ट। बस उस पर हमें क्लिक करना है और हमारा जो Study Material है, जो भी IGNOU printed फॉर्म में भेजती है, वो यहाँ पर डिजिटल फॉर्म में आपके सामने ओपन हो जाएगा और हम बहुत आसानी से IGNOU के कंटेंट को पढ़ सकते हैं बिना उसका मटेरियल के इंतज़ार करे हुए। ये देखिए, इसकी प्रिंटिंग का ऑप्शन भी बहुत अच्छा है, क्रिस्टल है, हम लोग आसानी से पढ़ सकते हैं, इसे जूम भी कर सकते हैं। इसके फिगर्स वगैरह मैं आपको दिखाती हूँ, सारे चीज़ ही बहुत क्लियर आते हैं। तो जो भी स्टूडेंट्स अगर इस फॉर्मेट में अगर कंफर्टेबल है तो वो printed ऑप्ट printed ऑप्ट ना करके डिजिटल ऑप्ट कर सकते हैं। ये देखिए आप, डायग्राम्स वगैरह भी सब बहुत ही क्लियर आता है। बस आप एक ऐप इंस्टॉल करके ये सारे कोर्सेज पढ़ सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट। और अगर आपको डिजिटली पढ़ने में प्रॉब्लम है तो फिर आप अपने कन्वीनियंस के हिसाब से दोनों में से कोई भी Study Material ऑप्ट कर सकते हो। मैंने आपको दोनों के बारे में बहुत ही बेसिक जानकारी दे दी है। अगर आपको इसके बारे में कोई और भी डिटेल चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। मैंने आपको ये तक बता दिया कि दोनों का मोड कैसे है, कहाँ से आपको दोनों मटेरियल्स मिलेंगे। बट स्टिल अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप मेरे को कमेंट करके पूछ सकते हो। I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो के लिए बस इतना ही। So thank you.